Hi, when math it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो ये हम लोगों का पहला पास है मेंस DREAM Team में ज्वाइन करने का। इसका वीडियो 12 घंटे से ज़्यादा आपके पास था और आपने शायद आंसर किया होगा मेरे टेलीग्राम आईडी पे, जिसको टीम देखती है, मैं भी देखता रहता हूँ। एंड आगे से अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपका पहला क्राइटेरिया है कि आपको मेंस देना होगा, मतलब आपके पास आपका रिजल्ट होना चाहिए टीयर 1 का। और मैं जो क्वेश्चन पोस्ट करूं Telegram Channel पे या यूट्यूब पे जो प्रीमियर होता है उसका आपको आंसर करना होगा। तो आपसे मैं चाहता हूं कि आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे SSC DREAM Team के क्वेश्चंस आपको दिखते रहते हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको जाइए ज्वाइन कर लीजिए। आपको करना क्या, आपको प्रॉपर तरीके से सॉल्व करना है या किसी और तरीके से सॉल्व करके आप उसका इमेज या उसको टाइप करके आप उस आईडी पे भेज दिया कीजिए जहां पे उसका लिंक होता है। हम आपको DREAM Team के ग्रुप में ऐड कर देंगे और इसमें क्या चलेगा नहीं चलेगा आपको बहुत जल्द पता चल जाएगा। तो आप DREAM Team में ज्वाइन होइए, अपना बेस्ट दीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर आपने नहीं सॉल्व किया तो वीडियो को पॉज करके सॉल्व कर लीजिए। तो ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। आपके पास एक ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज दी हुई है और एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखने में जनरली 3 4 5 पाइथागोरस ट्रिपलेट लगता है, बट एक्चुअली पाइथागोरस ट्रिपलेट होके भी पाइथागोरस ट्रिपलेट नहीं है। तो हम इसको सॉल्व कैसे करें, चलिए इसको थोड़ी देर के लिए हटाते हैं। पता नहीं क्या लिखा हुआ है, लेकिन 0.75 का मतलब लिखा हुआ है 3/4। अगर आप इसको sin x मानोगे, अभी मैं जो कर रहा हूं वैल्यूज पुटिंग कर रहा हूं, ये लिखा हुआ है 0.8 का मतलब 4/5। इसको पुट करना मुझको इजी लग रहा है sin x का। मैं इसको p मानूंगा, इसको h मानूंगा, उससे tan x निकाल के प्रूव करूंगा, ये मुझको सेटिस्फाई नहीं करेगा। बहुत बेसिक्स है ना। sin x अगर 4/5 है, that is p by h है, तो आपका tan x आप निकाल सकते हो। tan x आपका क्या होगा, p by b means 4/3। और sec x आप निकाल सकते हो। sec x क्या होता है, h by b 5/3। आप इसको यहां पुट करोगे, सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। sin x का 3/4 है, तो आप जैसे ही इससे ये p है, ये आपका क्या है, h है, आप b निकालो तो रूट्स आना स्टार्ट हो जाएगा, सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। ये आपका 3/5 है जो कि क्या है आपका sin x, जो आपका दिख रहा है p by h, तो आप यहां से tan निकाल सकते हो, 3/4 आपका tan होगा। और आप sec निकाल सकते हो, sec आपका क्या हो जाएगा, four by sorry that is 3/4 is the tan, हाँ, so four by five by four h by p आपका tan होगा। पुट करोगे आंसर नहीं आएगा। इस तीनों से आंसर नहीं आया, ये हमारा आंसर होगा। ये हार्डली आपका 30 सेकंड से लेकर 90 सेकंड तक जा सकता है, आप कितने कैलकुलेशन में तेज हो, यही आपका एक आंसर होगा। तो SSC में इस टाइप के क्वेश्चन बहुत बार देखते हैं जहां पे आप वैल्यूज के थ्रू क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो बहुत प्यार से। बट आइए चलिए इसका कॉन्सेप्ट देखते हैं, पाइथागोरस में है नहीं है क्या क्या। इसको मैंने आज ही अपने मेंस के क्लास में डिस्कस किया था जो ऑनलाइन चल रहा है। तो अगर आप ऑनलाइन मेंस का क्लास ज्वाइन करना चाहते हो तो रिकॉर्डिंग्स वहां पे है, आप रिकॉर्डिंग्स को पूरा देख सकते हो, या ओनली आप चाहते हो प्रैक्टिस बैच को ज्वाइन करना, प्रैक्टिस बैच में क्वेश्चंस होंगे एंड उसका वीडियो सॉल्यूशन आपको दिया रहेगा और बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगा। मॉक्स कैसे देना है नहीं देना, तो प्रैक्टिस बैच भी ज्वाइन कर सकते हो, आप इसको दे सकते हो। और मॉक्स भी हमारे आ गए हैं जिसे भी आप दे सकते हो मेंस के लिए। तो चलिए चलते हैं सॉल्यूशन की तरफ। अगर आपके पास कुछ स्पेशल कंडीशन साइन और टैन के नहीं होते, लाइक हाइपोटेनस में हो या इक्वल हो, तो हमें इसे कॉस और टैन की मदद से सॉल्व करना होता है। Though there is a direct formula, आज मैंने इसको आज ही डिस्कस किया है अपने क्लास में। तो four upon cos x minus five into sine x upon cos x, आप इसको कॉस और साइन में कन्वर्ट करो, बहुत इजीली होगा। कॉस एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, four minus five sine x is equal to three cos x. यहां से जो इक्वेशन बन के आएगा आपका आएगा फाइव साइन एक्स, इसको अगर इधर लेके जाएं तो plus three cos x is equal to four, ये कंडीशन आएगा। अगर जब भी आपके पास a sine x plus b cos x equal to c होता है तो आप इक्वेशन क्रिएट करते हो कोफिशिएंट को इंटरचेंज करके, b sine x minus sign डालते हो, a cos x is equal to k, और इसमें एक रिलेशनशिप आपका होता है, वो क्या होता है, a square plus b square equal to c square plus k square. दोनों को स्क्वायर करके ऐड कर दीजिएगा, ये आंसर आता है। तो मैं यहां से डायरेक्ट लिखना चाहता हूं, ये आपका क्या दिखेगा, three sine x and sign change minus five cos x, और यहां पे के है तो मैं यहां पे डालता हूं five square plus three square is twenty five plus nine is equal to sixteen plus k square. तो ये इधर आएगा तो eighteen is equal to k square जाएगा, के का वैल्यू जो होगा plus minus root eighteen minus three root two होगा, ये मुझे पता है। तो यहाँ पे plus minus three root two लिखते हैं। अब आप डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो आपको चाहिए क्या, आपको चाहिए साइन एक्स, तो कॉस को हटाओ, यहां पे आपको मल्टीप्लाई करना होगा, बहुत सिंपल सा, विच वन इज फाइव, तभी तो ये फिफ्टीन देगा, और यहां मल्टीप्लाई करना होगा थ्री, तो ये आपका देगा ट्वेंटी फाइव साइन एक्स, ये आपका देगा ट्वेंटी फाइव साइन एक्स, और ये तो कैंसिल आउट होगा, ट्वेंटी फाइव साइन एक्स ये होगा आपका, और यहां क्या होगा plus nine sine x is equal to twenty plus minus आपने थ्री मल्टीप्लाई किया है तो नाइन रूट टू, तो साइन एक्स की जो वैल्यू होगी आपकी वो होगी twenty plus minus nine root two upon, यहां से यहां आपका आ जाएगा थर्टी फोर। तो यहां तक हमें पता है। अब मैं अगर साइन एक्स को सॉल्व करूं, उससे पहले अप्रॉक्सीमेशन लेना है तो आपको पता है रूट टू की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर, अगर आप नाइन मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, तो ये जो दिखेगा अगर मैं प्लस लूं तो thirty two point six divide by thirty four दिखेगा, और जो दूसरा दिखेगा वो दिखेगा आप सब्ट्रैक्ट करते हो तो ट्वेल्व पॉइंट सिक्स का मतलब seven point six divide by thirty four दिखेगा। ये पॉइंट एट पॉइंट नाइन के करीब आएगा, जो कि हमारा ऑप्शंस में नहीं दिया हुआ है। तो ये जो हमारा दिखेगा ये seventy thirty six divide by three forty दिखेगा, और अगर मैं इसको देखूं तो ये अप्रॉक्स टू पॉइंट समथिंग जाएगा, टू पॉइंट यही आंसर है, ये हमारा आंसर है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है पूरा इस क्वेश्चन का जो हम लोग डिस्कस करते हैं अपने मेंस की क्लासेस में। और मैं आपसे यही बोलना चाहता हूं कि अगर इस क्वेश्चन को आप एग्जाम में छोड़ भी देते तो आपके बहुत ज्यादा अंतर नहीं पड़ते हैं एक दो क्वेश्चन छोड़ के, बट क्या ये क्वेश्चन छोड़ने लायक था? ऑप्शन से तो बहुत आराम से बनने लायक था अगर आप ऑप्शन बना सकते हो। ये आपका कॉन्सेप्ट रहा। मैं आपसे चाहता हूं कि आप बने रहिए चैनल पे, DREAM TEAM में पार्टिसिपेट कीजिए, अगर ज्वाइन कर सके तो DREAM TEAM is the one of the best platform to solve the questions and the self preparation. तो बने रहिए हमारे साथ, तो अपना बेस्ट दीजिए, मैं अपना बेस्ट देता रहूंगा। आइए अपने एग्जाम को क्रैक करते हैं साथ में। God bless you, happy learning and bye bye.